हाँ जी नेक्स्ट इनका डाउट रह गया, अमन बताओ। तो अच्छा हम्म, क्या
सर इसको ट्रांसफॉर्मेशन कैसे करते हैं अब बाई में, वो नहीं आ रहा था समझ में।
पीएमएफ है इसका सी अपॉन थ्री की power x, x zero one two dot dot dot, यही है। तो यहाँ सी निकाल लोगे, निकाल लिया होगा तुमने,
टू बाई थ्री,
कितना आया टू बाई थ्री।
टू बाई थ्री।
तो ये ज्योमेट्रिक डिस्ट्रीब्यूशन हो गया, ये ज्योमेट्रिक डिस्ट्रीब्यूशन है, नंबर ऑफ फेलियर वाला केस है ना ये। सो दिस is ज्योमेट्रिक डिस्ट्रीब्यूशन, इसमें नंबर ऑफ फेलियर वाला केस है।
हाँ फर्स्ट आया।
अब y क्या गिवन है मुझे, y है x minus two given x more than equal to two. अरे भाई तो x की वैल्यू टू से स्टार्ट हो रही है। मेमोरीलेस प्रॉपर्टी पता है
हम्म।
क्या होता है memoryless property? So x more than equal to two है ना, तो यहाँ से ये जो, जो रैंडम वेरिएबल है E Y is equal to E of, तो x की वैल्यू जीरो से स्टार्ट, x की वैल्यू कहाँ से स्टार्ट, x जीरो से स्टार्ट है, y का सॉरी x यहाँ कह रहा है टू से स्टार्ट है, तो y कहाँ से स्टार्ट होगी,
जीरो।
तो ई वाई और ई एक्स सेम आ जाएगा ड्यू टू मेमोरीलेस प्रॉपर्टी। अरे भाई यहाँ सपोर्ट बताओ, what is support of y, x more than equal to है ना, गिवन कह रखा ना ये, तो तुम्हें चाहिए क्या एक्सपेक्टेशन, हाँ तो मेमोरीलेस प्रॉपर्टी से आ जाएगा। सो एक्स गिवन एक्स है ना, यूज करो मेमोरीलेस प्रॉपर्टी, पढ़ो स्टेटमेंट पढ़ो मेमोरीलेस प्रॉपर्टी का क्या है।
सर उसी को थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दीजिए मेमोरीलेस प्रॉपर्टी, क्योंकि वो उसका तो सिर्फ स्टेटमेंट पड़ता है कि जैसे x is greater than s plus t, given s x is greater than s, तो वो इक्वल टू होता है x is greater than equal to t को। हाँ डिस्क्रीट में यही होता है।
तो इसका मतलब यही तो है कि ये जो x given m plus n है given x more than m, ये रैंडम वेरिएबल आइडेंटिकली डिस्ट्रीब्यूटेड है x more than equal to n वाले के साथ। समझ लो अभी। सो, यहाँ क्या बोल रहा है, यहाँ से तुम देखो x more than equal to m है, है ना, और यहीं पे मैं ऐसा लिख दूं, चलो x minus m more than equal to n नहीं हो जाएगा। ये है तुम्हारा क्वेश्चन, इसको रिलेट करो, यही है। तो ये किसके आइडेंटिकली डिस्ट्रीब्यूटेड है, इसके साथ इवेंट ले लो चाहो तो। So x minus m more than equal to n given x more than m is this, या हमने क्या लिखा है, है ना, यहाँ तो इक्वलिटी लगा रहा हूँ तो ठीक है अभी के लिए, ओके। हम्म,
हम्म,
सो x माइनस एम यहाँ क्या होगा, अगर तुम देखो x minus m more than equal to n, तो x तो वही तुम लगाओ, तुम्हारे वाले केस में क्या है, x माइनस टू है ना, ये तो n कॉमन ही तो है, तो x minus m given x more than m, या ऐसा समझो अभी, मतलब x minus m given x more than m, या मोर देन इक्वल टू दे रखा है तो इक्वल टू लगा दो।
हाँ।
सो यहाँ पे अगर इक्वल टू लगाओगे सो वहाँ पे वैसा हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है ना। सो ये किसके आइडेंटिकल डिस्ट्रीब्यूटेड होगा, ये वही होगा जो x more than equal to zero हो जाएगा। अगर यहाँ इक्वल टू लगा रखा है सो ये identically distributed x equal greater equal to zero. तो m की जगह तुम्हारे क्वेश्चन में क्या है,
टू है।
यही y है ना तेरा, अरे भाई y है ना ये तो, हाँ मतलब m की जगह टू है, सही करो आप, सही करो, m is two in your question and y this यही है ना,
हम्म।
is it y। So now, uh, और ये x का सपोर्ट जीरो से स्टार्ट था, m को टू रख दिया तुमने, सो m की जगह थ्री भी रख देगा तभी सेम होगा, फोर रख देगा तभी सेम होगा, फाइव रख देगा तभी सेम होगा।
हाँ सर।
सो ये y था, है ना, सो y जो है आइडेंटिकली डिस्ट्रीब्यूटेड हो जाएगा x के साथ, और जब आइडेंटिकली डिस्ट्रीब्यूटेड तो मीन वेरिएंस सब इक्वल आएगा, हो जाएगा,
हाँ सर, हो जाएगा।
ठीक है। सो, <clears throat> सो स्टेटमेंट देखो और समझो।